हेलो एवरीवन, आप सभी को एक और नई लर्निंग वीडियो पे स्वागत करते हैं। तो बेसिकली ये वीडियो ऑप्शंस ट्रेडिंग के ऊपर है कि आप बैंक निफ्टी, निफ्टी और फिन निफ्टी में कैसे ऑप्शंस को ट्रेड कर कर करके आप प्रॉफिट बना सकते हैं। आइदर आप बाई कर सकते हैं या आप सेल कर सकते हैं। ये दोनों इस सेटअप में आप इस Strategy को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सेटअप देखेंगे कि इस सेटअप के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा एंट्री बना और एक इजीली वे में हमारा टारगेट अचीव हो चुका है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपना टेलीग्राम चैनल आपको दिखाना चाहूँगा। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया होगा तो लर्निंग और मार्केट में पैसा बनाने के लिए आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा। आप यहाँ पे देखेंगे कि मैंने आज मॉर्निंग में एक निफ्टी में कॉल दिया था विथ स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ मैं यहाँ पे देता हूँ। यहाँ मॉर्निंग में आप देखेंगे कि नौ बजकर के चालीस मिनट में मैंने उन्नीस हज़ार छः सौ पचास की पुट निफ्टी में बाई करवाया था एक सौ दस पे। स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस एक सौ दस का ही था जिस पे मैंने बाई कराया था, क्योंकि वहाँ से ही मोमेंटम एक ज़बरदस्त आया। और यहाँ पे आप देखेंगे कि 120 130 का टारगेट रखा था जो आराम से इजीली अचीव हो चुका है। 113, 115, 116। और मैं पॉइंट टू पॉइंट आपको गाइड करते रहता हूँ कि कहाँ पे आपको क्या होने वाला है। सभी क्राइटेरियाओं को मैं एक्सप्लेन करते रहता हूँ। यहाँ पे 117 देखेंगे, 118, 119 और फाइनली यहाँ पे देखेंगे कि फर्स्ट टारगेट हिट हो चुका था। उसके बाद मैं trail stop loss cost to cost करवा देता हूँ। ये हमारे क्लाइंट्स का प्रॉफिट है, जो प्रीमियम क्लाइंट्स है वो उनका प्रॉफिट है। तो यहाँ पे देखेंगे कि 128 का हाई मारा था, यानी कि सेकेंड टारगेट अचीव हो गया था। अब रही इस सेटअप के अकॉर्डिंग, यहाँ पे मैंने देखेंगे कि बारह बज के पचपन मिनट पे मैंने ये पोस्ट डाला था कि यहाँ से एक निफ्टी में बाइंग मोमेंटम बना सकते हैं। Nifty buy position risk reward one is to one, R R one का रहेगा। फिर यहाँ से देखेंगे कि एक अपसाइड की मोमेंटम रैली कंटिन्यू होने लगा, उसकी यहाँ पे मैंने फ़ोटो डाला। फिर फाइनली यहाँ पे टारगेट अचीव हो गया, तो यहाँ पे भी उसका मैंने स्क्रीनशॉट डाल दिया कि टारगेट हिट हो चुका है। अब आते हैं हम लोग Strategy के ऊपर कि ये Strategy है क्या। तो देखिए, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आप निफ्टी, बैंक निफ्टी दोनों में कर सकते हैं। टाइम फ्रेम आपका फाइव मिनट्स का होगा। इसके लिए आपको दो इंडिकेटर आपको प्लॉट करने होंगे। कौन सा इंडिकेटर होगा, चलिए मैं आपको यहाँ पे पहले से प्लॉट किया हुआ है, मैं इंडिकेटर को यहाँ पे प्लॉट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको go to indicator section, indicator section में जाना होगा और जस्ट टाइप ई एम ए, आपको यहाँ पे ई एम ए टाइप करना होगा। तो यहाँ पे आपको मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल यहाँ पे शो करने लगा होगा। अब इस पे आप डबल टैप करेंगे, यानी कि डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करेंगे तो आपके स्क्रीन्स पे, आपके चार्ट पे ये दो बार प्लॉट हो जाएगा। तो जस्ट इसको हम लोग को क्या करना है कि यहाँ पे सेटिंग करना है। सेटिंग में जाकर करके यहाँ पे डिफ़ॉल्ट नाइन होता है, इसको हम यहाँ पे टेन कर देंगे और स्टाइल के फिर उसके बाद स्टाइल सेक्शन में जाकर करके यहाँ पे कलर को हम लोग चेंज कर देंगे, रेड कर देंगे, थिकनेस को थोड़ा सा मोटा कर देंगे, जस्ट इसको ओके कर देंगे। फिर सेकेंड वाले ई एम ए को हम लोग क्लिक करेंगे सेटिंग पे, उसके बाद इनपुट सेक्शन में जाएंगे, डिफ़ॉल्ट नाइन को हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी कर देंगे। ट्वेंटी करने के बाद स्टाइल वाले सेक्शन पे जाएंगे, यहाँ पे कलर को ग्रीन कर देंगे। आप कुछ भी कर सकते हैं एज your choice. अब यहाँ पे सेट कर देंगे। अब जो पहले तरीका का से हमारा ये इंडिकेटर दिखाई दे रहा था, उसी तरीका से ये चार्ट पे आपको अब दिखाई देने लगेगा। अब इसमें हम लोग ट्रेड कैसे लेंगे? देखिए most of the time trading में क्या होता है ना, ट्रेडिंग में 80% आपको वेट करना पड़ता है परफेक्ट सेटअप के लिए और 20% ही काम करना पड़ता है। लेकिन नए ट्रेडर करते क्या है कि 80% काम करते हैं, 20% बैठे रहते हैं, जिनके वजह से उनको एक हेवी लॉस का सामना करना पड़ता है। तो आप ऐसा ना करें, आप परफेक्ट सेटअप का इंतज़ार करें। देखिए मॉर्निंग में अगर मार्केट को मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो मार्केट यहाँ से एक डाउन साइड की मोमेंटम कंटिन्यू कर रहा था। यहाँ पे प्रीवियस डे भी यहाँ पे देखेंगे कि अगर ग्रीन की ग्रीन मूविंग एवरेज अगर ऊपर रहेगा और रेड मूविंग एवरेज नीचे रहेगा तो हम लोग ये मानेंगे कि मार्केट में अभी डाउन साइड की मोमेंटम चल रहा है। हम लोग सिर्फ डाउन साइड की ट्रेड देखेंगे। जब ये क्या होगा कि ग्रीन इंडिकेटर नीचे आ जाएगा, रेड इंडिकेटर ऊपर आ जाएगा, तब हम लोग यहाँ पे बाइंग के लिए जाएंगे जब क्रॉस ओवर होगा। तो यहाँ पे देखोगे कि मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट ट्राई कर रहा था इस रेंज को ब्रेक करके अप साइड की जाने के लिए। यहाँ पे देखेंगे तो एक साइडवेज रेंज था, लेकिन फाइनली हमें इंडिकेटर का कहाँ पे यहाँ पे एंट्री देता है, इस कैंडल पे। इस कैंडल पे देखेंगे कि दोनों इंडिकेटर का आपस में क्रॉस ओवर हुआ है और जब क्रॉस ओवर होगा तो उस कैंडल की हाई पे हमारा यहाँ पे, हालांकि इस सेटअप के अकॉर्डिंग हमारा एंट्री यहाँ पे होगा और stop loss previous swing low के नीचे होगा, तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बनता है और यहाँ पे एंट्री। लेकिन हम लोगों ने एंट्री परफेक्ट लेवल यहाँ पे किया कंफर्मेशन के लिए और रिस्क रिवार्ड के लिए हम लोग वन इस टू वन के लिए गए और देखें तो इस स्टडी के माध्यम से फाइनली जब क्रॉस ओवर हुआ तो हमारा टारगेट अचीव हो गया। अभी भी मार्केट में एक अपसाइड की मोमेंटम बाकी हुआ है और क्यों, कैसे, क्योंकि देखेंगे कि ये वाला इंडिकेटर रेड और ग्रीन इंडिकेटर में जो डिफरेंस है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। इट मीन्स ये स्लोली स्लोली एक अपसाइड की रैली कंटिन्यू करेगा। तो ये बाइंग के लिए हो गया। अब चलिए हम लोग यहाँ पे सेल साइड के लिए देखेंगे। तो देखिए जब सेल साइड के लिए होता है तो सेल साइड के लिए यहाँ पे हमारा एक ट्रिगर बनता है सेल साइड पे, यहाँ पे क्रॉस ओवर होता है, तो इसके लो पे हम लोग क्या करेंगे कि सेल करेंगे। सेल करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि एक स्टॉप लॉस गया। देखिए कोई भी Strategy में आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, लेकिन उसको क्या करना होगा कि आपको जस्ट आपको बार बार एक ही Strategy को फॉलो करना होगा, तब जाकर करके आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। तो मैं एक सेलिंग साइड वाली आपको सेटअप में आपको एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ। यहाँ से देखेंगे कि एक बाइंग मोमेंटम आया है। यहाँ से आप देखेंगे कि देखिए यहाँ पे दोनों कैंडल का क्रॉसओवर हुआ। क्रॉसओवर होने के बाद उसके नेक्स्ट डे ही मार्केट क्लोजिंग के टाइम पे ही क्रॉसओवर हुआ। उसके बाद नीचे एक बड़ा गैप डाउन ओपनिंग हुआ, जिसमें जिन लोगों ने पोजीशन कैरी किया होगा उन लोगों के एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिला होगा। तो जस्ट इस सेटिंग के माध्यम से आपको दो इंडिकेटर प्लॉट करना है, एक टेन ई एम ए और आपका सेकेंड जो करना है वो ट्वेंटी ई एम ए। अब जब दो इंडिकेटर का क्रॉसओवर होगा नीचे की साइड तो हम लोग बाइंग के लिए जाएंगे, ऊपर में क्रॉसओवर होगा तो हम लोग सेलिंग के लिए जाएंगे। जस्ट सिंपल सी Strategy है, ज़्यादा इसको मैं घुमा फिरा करके आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा ताकि आप कंफ्यूज हो जाए। बस आपको यही याद रखना है कि जब दो इंडिकेटर का यहाँ पे आपको दिखा दूँ कि जब यहाँ पे क्रॉसओवर होगा तो हम लोग बाइंग के लिए जाएंगे और एक ऊपर यहाँ पे क्रॉसओवर होगा तो हम लोग सेलिंग के लिए जाएंगे। बस इसको याद रखना है और इस सेटिंग के माध्यम से आप एवरी डे ट्रेड कीजिए और एवरी डे प्रॉफिट बनाइए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो के माध्यम से पहली बार चैनल पर विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।